ओम गणेशाय नमः। आज हम एक प्राचीन कथा सुनेंगे जो कि धुंधकारी की और गोकर्ण की है। इसे सुनने मात्र से बहुत ही पुण्य की प्राप्ति होती है और इस कथा को सुनने से पहले यदि आपने मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज कर दीजिए और बेल बटन को भी प्लीज प्रेस कर दीजिए। ओम गणेशाय नमः। प्राचीन समय की बात है, दक्षिण भारत की तुंगभद्रा नदी के तट पर एक नगर में आत्मदेव नाम के एक व्यक्ति रहा करते थे जो सभी वेदों में पारंगत थे। उनकी पत्नी का नाम धुंधली था। धुंधली बहुत ही सुंदर लेकिन स्वभाव से क्रूर और झगड़ालू थी। घर में सब प्रकार का सुख था, लेकिन वह व्यक्ति अपनी पत्नी से तो दुखी ही था। साथ ही साथ उसे कोई संतान का सुख भी नहीं था। वह चिंता में रहता था कि यदि उम्र ढल गई तो फिर संतान का मुख देखने को नहीं मिलेगा। यह सब सोचकर उसने बड़े दुखी मन से अपने प्राण त्यागने के लिए वह वन में चला गया। वन में तालाब में वह कूदने ही वाला था कि तभी एक सन्यासी ने उसे देखकर उससे पूछा, कहो पुत्र, तुम्हें ऐसी कौन सी भारी चिंता है जिसके कारण तुम प्राण त्याग रहे हो? आत्मदेव जी ने कहा कि ऋषिवर, मैं संतान के लिए इतना दुखी हो गया हूँ कि अब मुझे जीवन निष्फल लगने लगा है। संतानहीन जीवन को धिक्कार है और मैंने जिस गाय को पाल रखा है वह भी बांझ है। यह तो ठीक है यह तो ठीक है कि मैं हूँ उस पर भी फल फूल नहीं लगते हैं। मैं घर में जो फल लाता हूँ वह भी बहुत जल्दी सड़ जाते हैं। इन सब बातों से मैं दुखी हो चुका हूँ। ऐसा कहकर वह व्यक्ति रोने लगता है। वह संत उसकी बात सुनकर उसके ललाट की रेखाओं को देखते हैं। रेखाओं को देखकर वह कहते हैं कि हे पुत्र, कर्म की गति बहुत ही प्रबल होती है, वासना को छोड़ दो। सुनो, मैंने तुम्हारा भाग्य देख लिया है। इस जन्म में तो क्या अगले सात जन्मों में भी तुम्हारे कोई संतान किसी भी प्रकार से नहीं हो सकती। तब ब्राह्मण कहता है कि फिर मुझे मुझे प्राण त्यागने दीजिए या आप किसी भी यत्न से मुझे पुत्र प्राप्त करने का मार्ग बतलाइए। जब वह संत देखता है कि यह व्यक्ति किसी भी प्रकार के समझाने से नहीं समझ रहा है तो उन्होंने एक उपाय बताया और बताया कि और कहा कि यह व्यक्ति किसी भी प्रकार के समझाने पर भी प्राण त्यागने को आमादा है। तो वह अपनी झोली से फल निकाल कर कहते हैं कि अच्छा ठीक है, तुम यह फल लो और इसे अपनी पत्नी को खिला दो, इससे उसके एक पुत्र होगा। आत्मदेव वह फल लाकर अपनी पत्नी को दे देता है, लेकिन उसकी पत्नी वह मन ही मन सोचती है कि यदि मैंने ये फल खा लिया तो मेरे गर्भ रह जाएगा, तो मुझसे खाया नहीं जाएगा और मैं मर भी सकती हूँ। यह सोचकर वह तय करती है कि मैं ये फल नहीं खाऊंगी। इसीलिए वह आत्मदेव जी से कई बार कई तरीके से तर्क वितर्क करती है। आत्मदेव जी के कहने पर वह फल तो रख लेती है लेकिन खाती नहीं है। एक दिन उसकी बहन उसके घर आती है जिसे वह सारा किस्सा सुनाती है। बहन उससे कहती है कि मेरे पेट में बच्चा है, प्रसव होने पर मैं वह बालक तुम्हें दे दूंगी, तब तक तुम गर्भवती के समान घर में रहो।
मैं कह दूंगी कि मेरा बच्चा मर गया और तू ये फल गाय को खिला दे। आत्मदेव जी की पत्नी ने अपनी बहन की बात मानकर ऐसा ही किया। उस फल को वह गाय को खिला देती हैं। समय व्यतीत होने पर उनकी बहन ने बच्चा लाकर धुंधली को दे दिया, पुत्र हुआ है। यह सुनकर आत्मदेव जी को बहुत आनंद हुआ। धुंधली ने अपने बच्चे का नाम धुंधकारी रखा। इसके तीन माह व्यतीत होने के बाद एक दिन आत्मदेव जी सुबह गाय को चारा डालने गए तो उन्होंने देखा कि गाय के पास एक बच्चा है जो कि मनुष्याकार है, लेकिन बस उसके कान ही गाय के समान है। उसे देखकर वह आश्चर्य में पड़ गए। हालांकि उसे भी देखकर उन्हें बड़ा आनंद प्राप्त हुआ। वह उस बच्चे को उठाकर घर में ले आते हैं। अब उनके दो बाल हो जाते हैं, एक धुंधकारी और दूसरा गोकर्ण। गोकर्ण बड़ा होकर विद्वान पंडित और ज्ञानी निकलता है, जबकि धुंधकारी दुष्ट, नशेड़ी और क्रोधी, चोरी, व्यभिचारी, अस्त्र शस्त्र धारण करने वाला, माता पिता को सताने वाला निकलता है। वह माता पिता की सारी संपत्ति नष्ट कर देता है। एक दिन वह पिता को मार मार कर घर से बाहर निकाल देता है। पिता रोने लगते हैं और कहते हैं कि मेरी पत्नी का बांझ रहना ही अच्छा था। तभी वहां गोकर्ण आ जाता है। वह पिताजी को वैराग्य का उपदेश देता है और कहता है कि आप सभी कुछ छोड़कर प्रभु की शरण में वन में चले जाएं और भागवत भजन करें। भगवत भजन से ही सबसे बड़ा धर्म है। गौ से उत्पन्न पुत्र गोकर्ण की बात मानकर आत्मदेव जी वन को चले जाते हैं। बाद में उनकी पत्नी धुंधली को धुंधकारी सताने लगता है तो वह कुएं में कूदकर आत्महत्या कर लेती हैं। तब धुंधकारी पांच वैश्याओं के साथ रहने लगता है। वैश्याएं उसे अपने तरीके से संचालित करती हैं। धुंधकारी उन वैश्याओं के लिए धन जुटाने लगता है। वह उनके लिए डाका डालता है, चोरी करता है। बाद में वे वैश्याएं सोचने लगती हैं कि यदि एक दिन यह पकड़ा गया तो राजा इसके साथ हमें भी दंड देगा। यह सोचकर वह वैश्याएं सोते हुए धुंधकारी को रस्सियों से उसका गला दबाने का प्रयास करती हैं। जब वह गला दबाने से भी नहीं मरता है तो वे सभी मिलकर उसे दहकते अंगारों में डाल देती हैं। वहां वह तड़प तड़प कर मर जाता है। बाद में उसे गड्ढा खोदकर गाड़ दिया जाता है। मरने के बाद धुंधकारी भयंकर दुख देने, झेलने और अपने कुकर्मों के कारण एक प्रेत बन जाता है। प्रेत बनने के बाद भूख और प्यास से वह व्याकुल हो जाता है। रह रह कर वह चिल्लाता ही रहता है, क्योंकि उसे अंगारों से जलाया गया था, इसीलिए उसकी अनुभूति उसे अभी भी सताती रहती है। उसे लगता है कि अभी भी उसका शरीर जल रहा है। एक दिन उसका भाई गोकर्ण उसके गांव में कथा करने के लिए आते हैं। गोकर्ण सबसे नजर बचाते हुए अपने पुश्तैनी मकान में सोने चले जाते हैं। अपने ही घर में अपने भाई को सोया हुआ देखकर धुंधकारी खुश हो जाता है और आवाज लगाता है, गोकर्ण। यह आवाज सुनकर पूछता है कि तुम कौन हो? धुंधकारी कहता है, मैं तेरा, मैं तुम्हारा भाई हूँ। मेरे कुकर्मों की गिनती नहीं की जा सकती, इसी से मैं प्रेत योनि में पड़ा ये दुर्दशा भोग रहा हूँ। भाई, तुम दया करके मुझे इस योनि से छुड़वाओ। गोकर्ण कहता है कि मुझे बड़ा आश्चर्य हो रहा है, मैंने तुम्हारे लिए विधि पूर्वक गया जी में श्राद्ध किया था, फिर भी तुम प्रेत योनि से मुक्त कैसे नहीं हुए? मैं कुछ और उपाय करता हूँ। कई उपाय करने के बाद भी जब कुछ नहीं होता है तो अंत में वह सूर्यदेव से पूछते हैं तो सूर्यदेव कहते हैं कि केवल shrimad bhagwat katha सुनने से ही मुक्ति हो सकती है, इसीलिए तुम सप्ताह पारायण करो। तब गोकर्ण ने व्यास गद्दी पर बैठकर कथा कहने लगे। देश गांव से बहुत लोग कथा सुनने आने लगे। इतनी भीड़ हो गई कि सब आश्चर्य करने लगे। तब वह प्रेत भी वहां आ पहुंचा। वह इधर उधर स्थान ढूंढने लगा। इतने में उसकी दृष्टि एक सीधे रखे हुए साथ गांठ के बांस पर पड़ी वायु रूप में उसमें जाकर बैठ गया। जब शाम को कथा को विश्राम दिया गया तो वह बड़ी सबके देखते देखते उस बांस की एक गांठ तड़ तड़ करती फट गई और इस प्रकार सात दिनों में सातों गांठें फट गईं और बारह स्कंद सुनने से पवित्र होकर धुंधकारी एक दिव्य रूप धारण करके सामने खड़ा हो गया। उसने भाई को प्रणाम किया। तभी वासी पार्षदों के सहित एक विमान उतरा। सबके देखते ही देखते धुंधकारी विमान पर चढ़ गया। उन पार्षदों को देखकर उसने गोकर्ण से कहा, भगवान के प्रिय पार्षदों, यहाँ हमारे अनेकों शुद्ध हृदय श्रोतागण हैं, उन सब के लिए एक साथ बहुत से विमान क्यों नहीं लाए? यहाँ सभी ने समान रूप से ही कथा सुनी है, फिर फल में इस प्रकार का भेद क्यों? भगवान के पार्षदों ने कहा कि इस फल भेद का कारण इनमें श्रवण का भेद है। श्रवण सबने समान रूप से ही किया है, किंतु इसके जैसा मनन किसी ने नहीं किया। इस प्रेत ने सात दिन तक सुने हुए विषय का स्थिर चित्त से खूब मनन भी करता रहा। यह कहकर वह सब पार्षद वैकुंठ को चले गए। श्रावण माह में गोकर्ण ने फिर से उसी प्रकार सप्ताह कर्म से कथा कही। वहां भक्तों से भरे हुए विमानों के साथ भगवान प्रकट हो गए। उस गांव में कुत्ते और चांडाल पर्यंत जितने भी जीव थे सभी दिव्य देह धारण करके विमान पर चढ़ गए। भगवान उन सभी को योगी दुर्लभ गोलोक धाम में ले गए। अपने माता पिता को कष्ट देने वाला, शराब पीने वाला, वैश्यगामी आदि पुरुष प्रेत योनि प्राप्त कर अनंत काल तक भटकते रहते हैं। अब ना ही गोकर्ण की तरह कथा सुनाने वाले हैं और ना ही सुनने वाले। धुंधकारी को उसके पापों की सजा तो मिली ही, साथ ही उसने योनि से प्रेत योनि में रहकर भी सजा भुगती।
बाद में जब उसे पछतावा हुआ तो भागवत कथा सुनकर मन निर्मल हो गया। निर्मल मन होने से उसके सारे संताप जाते रहे। बोलो लक्ष्मी नारायण भगवान की जय।